Hello student, welcome to my channel Gyapan Academy. So आज के इस video में हम क्लास सिक्स के पहले chapter food where does it come from को आगे बढ़ाते हुए पढ़ने वाले हैं edible parts of plant. और edible parts of plant को पढ़ने से पहले हम लोग को यह समझ लेना ज़रूरी है कि एडिबल पार्ट्स होता क्या है, यानी ये एडिबल का मतलब क्या होता है। तो यहाँ समझ लीजिए, which are eatable is called edible, यानी जो खाने योग्य होता है, ठीक है ना, जो खाने योग्य होता है उसे हम एडिबल कहते हैं। यानी इस video में हम लोग को पढ़ना है कि प्लांट के वो कौन से भाग होते हैं जो एडिबल होता है, जो खाने योग्य होता है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। स्टूडेंट, स्क्रीन पर बने चार्ट को आप देख पा रहे हैं। इस चार्ट के प्रत्येक कॉलम में हम एडिबल पार्ट्स के नाम को लिख दिए हैं। पहले नंबर में है फ्लावर्स, जिसको Hindi में कहते हैं फूल, और दूसरे नंबर में लिखे हैं फ्रूट्स, जिसको Hindi में कहते हैं फल, और तीसरे नंबर कॉलम में हम लिखे हैं लीव्स, जिसको Hindi में कहते हैं पत्तियां, और चौथे नंबर कॉलम में लिखे हैं रूट्स, जिसको Hindi में कहते हैं जड़, पांचवें नंबर में लिखे हैं सीड्स, जिसको Hindi में कहते हैं बीज, और छठे नंबर कॉलम में लिखे हैं स्टेम्स, जिसको Hindi में कहते हैं तने। अगर हमको पहले कॉलम फ्लावर्स एडिबल पार्ट्स को पूरा करना होगा तो हमें उस प्लांट के नाम को लिखना होगा जिस प्लांट के फ्लावर्स पार्ट को खाते हैं, ठीक है। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पहला नंबर है ब्रोकली और दूसरा है कॉलीफ्लावर। ये दो प्लांट्स हैं जिसके हम लोग फ्लावर्स पार्ट को खाते हैं, ठीक है। यहाँ आपको क्लियर हो गया। अब हम दो ही एग्जाम्पल देकर हम आगे भी बढ़ेंगे, जिस दो एग्जाम्पल से आप बहुत सारे एग्जाम्पल तैयार कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर एडिबल पार्ट का नाम है फ्रूट्स। अब हम उसी प्लांट्स का नाम लिखेंगे जिस प्लांट्स के हम लोग फ्रूट्स को खाते हैं, ठीक है ना। यानी वैसा प्लांट्स का नाम हम लिखेंगे जिस प्लांट्स के हम लोग फल को खाते हैं, ठीक है। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पहले नंबर में है एप्पल प्लांट और दूसरा है ऑरेंज प्लांट। ये दो प्लांट हैं जिसके हम लोग फल को खाते हैं। तो फ्रूट एडिबल पार्ट्स के कॉलम को कंप्लीट करने के लिए हम पहला एग्जाम्पल देंगे एप्पल और दूसरा एग्जाम्पल देंगे ऑरेंज। तो यहाँ ये भी कॉलम कंप्लीट हो गया। अब हम चलेंगे तीसरे कॉलम में, ठीक है। तीसरे कॉलम के एग्जाम्पल को पूरा करने के लिए हम वैसे प्लांट का नाम लिखेंगे जिस प्लांट के हम पत्तियों को खाते हैं, ठीक है। तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कैबेज और स्पिनच प्लांट, ठीक है ना। कैबेज और स्पिनच प्लांट के हम लीव्स को खाते हैं यानी पत्तियों को खाते हैं। तो यहाँ हम एग्जाम्पल में पहला का नाम लिखेंगे कैबेज और दूसरा का नाम स्पिनच। यहाँ आपको तीसरा कॉलम भी पूरा हो गया। अब चलिए हम लोग चौथे कॉलम में चलते हैं। चौथे कॉलम में हम उसी प्लांट का नाम देंगे जिस प्लांट की हम जड़ को खाते हैं। तो पहला प्लांट्स आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कैरोट और दूसरा रेडिश। ये दो प्लांट हैं जिसके हम लोग जड़ को खाते हैं। तो पहले प्लांट्स का नाम यहाँ देंगे कैरोट और दूसरे का नाम देंगे रेडिश। यहाँ क्लियर होगा, यानी चार कॉलम आपका पूरा हो गया। अब हम लोग चले पांचवें कॉलम में। पांचवें कॉलम में है कि हम वैसे प्लांट्स का नाम देंगे जिस प्लांट्स के हम लोग बीज को खाते हैं। तो आप इमेज को देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, आलमंड और सनफ्लावर, ये दो ऐसे प्लांट हैं जिसके हम लोग बीज को खाते हैं। तो हम यहाँ पांचवें कॉलम को पूरा करने के लिए पहले प्लांट्स का नाम लिखेंगे आलमंड और दूसरे का नाम सनफ्लावर। ये पांचवें कॉलम भी कंप्लीट हो गया। अब चलिए हम लोग सिक्स्थ नंबर कॉलम में चलते हैं। अब सिक्स्थ नंबर कॉलम में हम उसी प्लांट्स का नाम देंगे जिस प्लांट्स के हम लोग तने को खाते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, स्क्रीन पर बने इमेज से आपको स्पष्ट हो रही होगी कि ये दो प्लांट हैं जिसके हम लोग तने को खाते हैं। पहला है पोटैटो और दूसरा है जिंगर, यानी कि ये दो प्लांट हैं जिसके हम लोग तने को खाते हैं। तो हम स्टेम वाली कॉलम को पूरा करना है तो पहले नंबर एग्जाम्पल का नाम देंगे पोटैटो और दूसरे का नाम जिंगर। तो ये चार्ट आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गई। तो स्टूडेंट, आप वीडियो के स्क्रीन पर बने चार्ट के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि प्लांट्स के वो कौन से भाग होते हैं जिसको खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। तो चलिए अब हम अगले टॉपिक को पढ़ते हैं, Sprouted Seeds. लिखेंगे यहाँ Sprouted Seeds, ठीक है। Sprouted Seeds के डिफिनेशन को लिखने से पहले हम चाहते हैं कि इसको हिंदी में पहले अच्छे ढंग से समझा दें ताकि आपको हमेशा के लिए याद रह जाएगी। तो स्टूडेंट, Sprouted Seeds को हिंदी में कहते हैं अंकुरित बीज, और अंकुरित बीज उसे कहते हैं जिस बीज के ऊपर एक वाइटिश पार्ट उभरा हुआ हो, निकला हुआ हो, उसे हम अंकुरित बीज कहते हैं। यानी कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि एक बीज है जिसके ऊपर वाइटिश पार्ट निकला हुआ है, यानी कि उस बीज से एक वाइट कलर का यानी सफ़ेद कलर का भाग ऊपर की ओर निकला हुआ है, तो हम ऐसे बीज को हम अंकुरित बीज कहेंगे। तो चलिए अब इसका डिफिनेशन लिख लेते हैं। अगर डिफिनेशन लिखना होगा तो लिखेंगे a small whitish।
तो यहाँ हम डिफिनेशन लिख दिए कि अंकुरित बीज किसे कहते हैं, यानी कि a small white structure are grown out, ठीक है, यानी कि एक छोटे से वाइट कलर के स्ट्रक्चर जो बीज के ऊपर उभरा हुआ निकला हुआ दिखाई पड़ता है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्प्राउटेड सीड कहते हैं। यानी उस बीज को, ठीक है ना, स्प्राउटेड सीड कहते हैं। यानी कि ऐसा बीज जिसके ऊपर white structure are grown out, यानी कि जिस बीज के ऊपर एक सफ़ेद भाग निकला हुआ या उभरा हुआ दिखाई पड़ता है, उस बीज को हम Sprouted Seeds कहते हैं। अब हम अगले टॉपिक को बात करेंगे, यानी कि वो अगला टॉपिक भी है और एक क्वेश्चन के फॉर्म में भी दिख रहा है। तो अगला टॉपिक है do you know. यहाँ ये क्वेश्चन के फॉर्म में भी दिखाई दे रहा है और ये आपके एनसीईआरटी बुक का अगला टॉपिक भी है। क्वेश्चन है, यानी अगला टॉपिक है do you know, क्या आप जानते हैं where does honey come from. Honey मतलब शहद, ठीक है ना। ये जो शहद है यह आता कहाँ से है और how it is produce, और यह इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, यानी इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। तो हम बताएंगे। इसका डिफिनेशन इंग्लिश में लिखने से पहले हम आपको हिंदी में समझा देना चाहते हैं, यानी इसकी, इस टॉपिक के, इस क्वेश्चन के हम डिफिनेशन को हिंदी में समझा देना चाहते हैं कि ये जो शहद होता है ये मधुमक्खियों के बहुत ही कठिन परिश्रम का एक फल होता है जो हम लोग उसे खाने के लिए इस्तेमाल में लाते हैं। यानी जो मधुमक्खी होती है वो बहुत ही ज़्यादा कठिन परिश्रम कर अपने हाइव के अंदर इस शहद को कलेक्ट करती है, ठीक है ना। और ये मधुमक्खी बहुत सारे फ्लावर पर जा कर के बैठती है और उस फ्लावर के अंदर मौजूद अमृत को अपने अंदर कलेक्ट करती है और उस अमृत को ले जाकर किसी दूसरे पेड़ के ऊपर अपना एक हाइव बनाती है मधुमक्खी, ठीक है ना। और वो जो हाइव बनाती है तो उस हाइव, यानी हाइव मतलब होता है छाता, उस छाता के अंदर अपने सारे अमृत को जो कलेक्ट की रही रहती है, जो माने, जो मधुमक्खी होती है जो माने तरह तरह के फ्लावर पर जा कर के बैठती है और उस फ्लावर से अमृत को कलेक्ट करती है और वो कलेक्ट करके मधुमक्खी क्या करती है कि एक छाता का निर्माण करती है, यानी एक बिल्कुल इस आकार का, मान लीजिए ये पेड़ की टहनी है तो ऐसे करके बनाती है, ठीक है ना। या मान लीजिए आप, आप अपने बहुत सारे बड़े बंगले में आप देखे होंगे जिसका घर होता है, बहुत बड़ा बंगला होता है, या छोटे भी घर होते हैं, उन लोग की अपनी मर्जी होती है, कहीं भी वो लोग अपना हाइव बना सकता है। मान लीजिए सेलिंग है तो सेलिंग के ऊपर भी ऐसे लटके हुए आप उनके हाइव को देख सकते हैं, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा मधुमक्खी एक साथ एक ही छाता के अंदर मौजूद रहती है, बैठी हुई रहती है। तो होता क्या है ना कि उसी छाता के अंदर अपने अमृत को ले जाकर वहाँ पर शहद के फॉर्म में कन्वर्ट कर देती है, यानी उस अमृत को शहद के फॉर्म में कन्वर्ट कर देती है और वो अमृत जब कन्वर्ट होकर शहद बनता है जिसे हम लोग खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए अब इसका हम डिफिनेशन को लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे डिफिनेशन को कि it comes from, sorry इससे हमको लिखना चाहिए, it comes from, तो यहाँ हम डिफिनेशन को लिख दिए। देखिए डिफिनेशन क्या लिखे हैं, जो बात मैंने हिंदी में समझाई ठीक वही डिफिनेशन इंग्लिश में लिख दिए हैं। यानी do you know where does honey come from, यानी कि शहद कहाँ से आती है, तो it comes from the hard work of bees, यानी कि मधुमक्खियों के बहुत कठिन परिश्रम के पश्चात ही ये शहद की प्राप्ति होती है। यानी वो मधुमक्खी यानी बीज कलेक्ट नेक्टर, यानी अमृत को यानी नेक्टर को कलेक्ट करती है, कहाँ से, फ्रॉम फ्लावर्स, यानी फूलों पर से। यानी जितने भी प्रकार के फूल प्लांट होते हैं यानी फ्लावर प्लांट्स होते हैं, उस फ्लावर पर जाकर बैठती है और नेक्टर को कलेक्ट करती है और कलेक्ट करके वो कन्वर्ट करती है। क्या करती है, कन्वर्ट करती है it into honey, यानी किस में, शहद के फॉर्म में, यानी इस शहद के फॉर्म में कन्वर्ट कर देती है, उस अमृत को शहद बना देती है। एंड स्टोर, और उसको स्टोर करती है। कहाँ स्टोर करती है, इन their hive, यानी जो हम बताए थे ना कि एक शहद के, सॉरी एक सेलिंग होता है जिसके ऊपर ऐसे बने हुए दिखाई पड़ता है, एक फ्लावर प्लांट होते हैं, यहाँ देख लीजिए, यहीं पर फिर हम समझा दे रहे हैं, यानी कि एक फ्लावर, एक बहुत बड़ा प्लांट होता है जिस पर आप ऐसे लटके हुए देखते हैं। तो ये जो आप देखते हैं ना, ये मधुमक्खियों का जो, जो समूह देखते हैं, जो जिस छाता का निर्माण करती है, जिस हाइव का निर्माण करती है, ये छोटा से बहुत बड़ा बन जाता है और इस हाइव के अंदर अपने कठिन परिश्रम के पश्चात जिस फ्लावर से नेक्टर को कलेक्ट करके लाई रहती है, इस पर ये क्या करती है, इस अमृत को honey में कन्वर्ट कर देती है और ये शहद के फॉर्म में आ जाता है, यानी honey के फॉर्म में आ जाता है, जो मानव जिंदगी में उसे शहद के फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है। उसे हम लोग बड़े ही इत्मीनान से, बड़े ही स्वाद के साथ उसे खाते हैं।
तो हम समझ गए ना। अब ये देखिए यही छोटा से बहुत बड़ा बन जाता है, यानी इतना बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा छाता बना लेती है, जिसे हम लोग इसको बीहाइव भी कहते हैं। तो स्टूडेंट, इस सेकेंड पार्ट के video में आपका पहला लेसन पूरी तरीक़ा से ख़त्म कर दिया गया। यानी पहला लेसन जो था food where does it come from, इस video में आपका जो बचे हुए जो टॉपिक था उस पर हम लोग बात करके इस टॉपिक को कंप्लीट कर दिए, यानी आपका पूरा लेसन इस सेकेंड पार्ट के video तक आते ही ख़त्म हो गया। अब इसके बावजूद भी अगर आपके मन में कोई सवाल उठ रहा होगा तो हमारे इस कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, उस पर हम एक अलग video बना करके आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।